कहार जाती के उत्पत्ती की स्टोरी बहुत जादा इंट्रेस्टिंग है तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखे और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो का अपने दोस्तों के साथ सेर जरूर करें हेलो दोस्तों क्या हाल चाले आज की वीडियो में हम बात करेंगे कहार जाती के इतिहास के बारे में कहार भारत में पाई जाने वाली एक हिंदू जाती है इनका इतिहास प्राचीन और गौरपशाली रहा है ये खुद को कश्यप रिशी और सब्त रिश्यों का वन्सज होने का दावा करते हैं कश्यप रिशी मरीची के पुद्र थे ऐसी मान्यता है कि मरीची से ही सारे देवदाओं और असुरों की उत्पत्ती हुई है कहार एक बहादूर और सासी जाती है पारंपरिक रूप से ये जाती अपने जीवन यापन के लिए प्राचेन काल से ही डोली या पाल के उठाने और उसकी रक्षा करने का काम करती आई है इन्हें गोंड, गौड, धुरिया, कहार, महरा, भोई, चंदरवनसी, छत्रिये कहार जैसे नामों से भी जाना जाता है कहार जाती के मैत्व को इस बात से समझा जा सकता है कि पुराने समय में जब डाकूओं का प्रचलन जोरो पर था ये डाकू रास्ते में दुलन की डोली और गैने जेवर लूट लिया करते थे डोली की रक्षा के लिए कहार दल का गठन किया गया था जो दुलन की डोली को सुरक्षित अपने गंतव्य स्थान तक पहुचाते थे इनके पूरवज किसी भी परिस्थिती में जान पर खेल कर राजपरिवार के बहु बेटियों को डोली में बिठा कर जंगलों और बीडों से होते हुए उन्हें दुश्मनों और डाकों से बचा कर सुरक्षित स्थान तक पहुचाते थे लेकिन राजे राजवारों का सासन समाप्त हो जाने के साथ ही डोली उठाने का काम भी खतम हो गया इसके बाद इन्होंने जीवन यापन के लिए खेती, मचली पालन, टोकरी बनाने और उसे बाजारों में बेचने और दूसरी नौकरी व्यवसाय करने लगे बदलते हुए समय के साथ ये लोग सिक्षा और रूजगार का लाब उठाते हुए अलग-अलग काम धंदे करने लगे है आज ये सभी छेत्रों में उपस्थिती दर्च करा रहे हैं और अपनी सफलता की कहानी लिख रहे हैं इससे मिलने वाले खर्चे से उनका जीवन यापन चलता था उस जमाने में डूली शान का प्रतीक हुआ करती थी पालकी, राजे राजवारो, जमिंदारो और संपन लोगों के लिए यातायात का साधन था बाद में डूली को शादी के अवसर पर दुला दुलन की सवारी के रूप में यूज़ किया जाने लगा इसके लिए कहारों को महनत आने के साथ साथ दुला और दुलन पक्ष के लोगों से दान और पुरसकार मिलता था कहार जाती को बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हर्याणा, पंजाब, दिल्ली जैसे राज्यों में OBC यानी अत्यंत पिछड़ा वर्ग की कैटेगरी में रखा गया है कहार जाती के लोग मुख्य रूप से बिहार, पंजाब, हर्याणा, पूर्वी और पश्य में उत्तर प्रदेश, राजस्थान और मध्य प्रदेश में रहते हैं राजस्थान में ये सीकर, नागो और जुंचनो, जैपूर, गंगा नगर, अजमेर, टोंक जैसे जिलों में इनकी अच्छी आबादी भी है चंद्रवंशी, छत्रिये कहारों का एक समूदाय है, जिनकी उत्पत्ती गंगा के मैदानी इलाकों में हुई थी ये धार्मेक और पवित्र अवसरों पर पाल की डोने का काम करती थी चंद्रवंशी, छत्रिये कहार भारत के अधिकांस भागों में पाय जाते हैं लेकिन विशेश रूप से ये उत्तर भारत में सेंट्रलाइजड है ये मुख्य रूप से पश्चिमी उत्तर परदीज, सहारनपूर, फरुखाबाद, कानपूर, मुझफर, नगर जैसे छेत्रों में पाय जाते हैं ये बिहार और पश्चिम बंगाल के जादतर हिस्सों में भी पाय जाते हैं दोस्तो कहार धर्म से हिंदू है ये हिंदु देवी देवताओं की पूजा करते हैं और हिंदु तेवारों को दूमधाम से मनाते हैं थोड़ी बहुत संखे में मुसलिम और सिख कहार भी पाय जाते हैं मुसलिम कहारों का समुदा है जो उत्तर पूर्व भारत और बांगला देश में पाय जाते हैं ये पालकी डोने के साथ-साथ खेती का काम करते हैं। दोस्तों कहार जाती की उत्पत्ती के बारे में बात करें तो इसमें कई सारी मान्यता हैं। दोस्तों के आनुसार वृत्रा सुर्म नामक असुर के वद्ध के दोरान इंद्र को ब्रह्म हत्या का पाउप लग गया। ब्रह्म हत्या के महादूस का प्रैशित करने के लिए उन्हें स्वर्ग छोड़कर किसी दूसरे स्थान पर हजार वर्स तक तपस्या करना पड़ा। इंद्र भगवान का आसन खाली ना रहे इसलिए देवताओं ने मिलकर प्रित्वी के प्रसिद्ध चंद्रवंसी धर्मात्मा राजा निहुष को इंद्र के स्थान पर स्वर्ग का राजा बना दिया। नेहुष का उलेक रिगवेद में भी किया गया है। स्वर्ग का राज्य पाकर नेहुष भोग विलास में लिप्त हो गया। एक दिन अचानक उनकी दृष्टी एंद्र की साधवी पतनी सची पर पड़ी। सची को देकर वे कामांध हो उठे और उसे प्राप्त करने के लिए हर संभाव प्रयास करने लगे। ब्रहम हत्या के दूस से मुक्त हो जाने के बाद इंद्र फिर से शक्ति संपन हो गया। लेकिन इंद्रासन पर निहुष के विराजमान होने के कारण उनकी पूर्ण सक्त वापस नहीं मिल पाई। उन्होंने अपनी पतनी सची से कहा कि तुम निहुस को रात्री में मिलने का मौका दो। लेकिन उनसे ये कहना कि तुम से मिलने सब्त रिशियों की पालकी में बैठ कर आए। तुम्हारा धर्म नश्ठ हो और तुम 10,000 वर्षों तक सर्प योनी में पड़ा रहे। अगस्त रिशी के सराप को सुनकर नहुस तभी साप बन गया और पृत्वी पर गिर पड़ा। और इस तरह से इंद्र भगवान को दोबारा इंद्रासन प्राप्त हो गया। इस मान्यत के अनुसार कहार उन सब तरिश्यों के वनसज है जिन्होंने चंद्रवंसी छत्री राजा नहुस की डोली उठाई थी। तो दोस्तों मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद।